वेलकम बैक फ्रेंड आपकी यूटूब चैनल इंडल असिस्ट डिसेंडर पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों के लिए जो आपकी इस्पेसल डिमांड थी उस डिमांड के अनुरूप मैंने इन्वालमेंट की फिर से एक नई स्रीज इस्टार में आने की संभावना है हर स्रीज में आपको मिनमम 10 क्वेश्चन तो मिलेंगे मिलेंगे और वो भी क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो कि आपकी सभी परच्छा है चाहे वन डे कोई भी एकजाम हो उसमें इन्वालमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है इस्पेसली जो आपकी साथ जुलाई को सीटेट के एकजाम है उसमें 30 क्वेश्चन का एक पूरा आपका एक सेक्षन है उसमें भी 30 प्रस्टन इन्वालमेंट के आएंगे तो इसलिए मैंने स्रीज फिर से स्टार्ट की क्योंकि आप सभी लोग के कमेंट आ रहे थे कि इन्वालमेंट के कुछ और मैटर दिये जाएं तो यह पहला पार्ट है और इसी तरह आपको डेली 10 10 क्वेश्चन के इन्वालमेंट के पार्ट मिलते रहेंगे और बहुत जल्द में एक मनोविग्ञान यानि साइकलोजी का स्पेसल पार्ट में बनाने वाला हूँ जिसमें आपको चैप्टर वाइज जो है रिवीजन कराया जाएगा उसमें सिर्फ वही क्वेश्चन रखे जाएंगे जो कि एक्जाम के दिश्टी से महतपूर हो तो चलिए इस स्रीज को स्टाट करते हैं और आई होप आपको इस स्रीज काफी अच्छी लगेगी इस स्रीज में मैंने वही क्वेश्चन रख द्वारा एक गुडवत्ता प्रमारण चिन्ध जो है प्रदान किया जाता है उस चिन्ध को क्या कहा जाता है यह बहुत important question है और कई बार एक जाम में आया हुआ है तो उसे एगमार्क बोलते हैं आप सभी लोग इससे परचित होंगे सारे question basic है लेकिन महतपूर question है ठीक है तो उस चिन्ध को क्या कहते हैं वो एकमार कहते हैं कभी-कभी question ऐसे भी पूछ लेता है कि भारत सरकार के द्वारा बिपड़न यों निरचर नेदेसाले द्वारा जो एकमार्क चिन्ध प्रदान किया जाता है वो किसलिए दिया जाता है तो वहाँ पर गुडवत्ता प्रम महतबूर प्रशन है और कई बार एकजाम में आया भी हुआ है और सभी लोग इस question से परचित भी होंगे चहां तक मुझे संभावना है दूसरा question है भारत का पठम Antarctic सोध केंद्र कौन सा है यारी भारत के अभी तक सिर्फ तीन ही अनुसंधान केंद्र बने हुए हैं और ती 1983-284 यानि 1983-84 में यह दच्छिड गंगोत्री नामक जो है सोध केंद्र बनाया गया था यह भारत का पहला सोध केंद्र है और सभी सोध केंद्र जो हमारे हैं अंटर्क्रिका में हैं और क्योंकि वहाँ पर जीवन की बिल्कुल भी संभावना नहीं है और वह स्वैत एक तर भारत का दूसरा अनुसंधान केंद्र का है कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें एक याद होता है और दूसरा नहीं याद होता है या दूसरा याद और तीसरा नहीं याद होता तो यहाँ पर हमने तीनों जो है सोध केंद्र अनुसंधान केंद्र का नाम यहाँ पर हमने सीरियल लेख लिया हुआ है, तो यहां पर दूसरा जो अनुसंधान केंद ہے वो दूसरा अनुसंधान केंद है, भारत का है वो मैतरी नाम से जाना जाता है, ठीक है न, और इसकी जो स्थापना हुई थी, वो 9988-89 में हुए थी यानि 1988-89 के मद्ध जो है भारत का दूसरा अनुसंधान केंद्र मैत्री के नाम से अस्थापित किया गया था था थर्ड जो most important question है और current का भी question बन जाता है ये क्योंकि अभी latest जो है ये latest और last अभी तक जो है वो जो यहीं भी है भी कोई नया और नहीं बना हुए है तो तीसरा भारत का जो अनुसंधान केंद्र है अनुसंधान केंद्र है बारती नाम 2012 में हुई थी तो यहां पर आपको नाम भी याद रखने हैं और साथी साथ अगर सन आपको याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि कभी कभी कुर्शन सन का भी पूछ लेता है डेक्स क्वर्शन देखते हैं फिफ्ट क्वर्शन नंबर है इस स्रीज का 21 सदी में 20 परियावरर संदचड है तो एक कारियोजना संचालित की गई उसका नाम क्या है तो 21 सदी में 20 परियावरर संदचड है तो जो कारियोजना संचालित की गई उसका नाम जो है एजेंडा 21 है यानि एजेंडा 21 के नाम से यह जो कारियोजना है वो जानी जाती है चलिए नेक्स जो ये Agenda 21 है, ये सभी देशों का एक लिकास से संबंधित नीतियां और कार्योजनाएं बनाता है, और बैठके होती है, नेक्स क्वेशन देखते हैं, सबन क्वेशन नंबर है, उत्तर प्रदेश में प्रथम बायोटेक पार्क अस्थापित किया गया, देखें, यूपी के ज पार्क जो है, लखनों में स्थापित किया गया था, और लखनों कहाँ उत्तर प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश की राजधानी है, नेक्स क्वेशन देखते हैं, पोसड का राष्टिय संस्थान इस्तित है, तो पोसड का राष्टिय संस्थान कहां पे इस्तित है, तो है आयरोवेद का रास्टिय संस्थान कहां इस्थित है तो आयरोवेद का रास्टिय संस्थान जो है वो जैपूर में इस्थित है यह भी महतपूर प्रश्चन है आप सबी लोगों के लिए भी ध्यान न कियेगा कि आयरोवेद का रास्टिय संस्थान कहां इस्थित है तो आयरो Institute of Naturopathy कहां पर इस्थित है तो वो पोड़े में है ओके और आज के स्रीज का लाफ्ट कर्शन देखते हैं यूनिश्को की विस्विरासा सूची में समलिप की गई इमारत कौन सी है यूनिश्को की विस्विरासा सूची में जो इमारत समलिप की गई है उसका नाम है महाबोध मंदिन तो आज के स्रीज के ट्वेल महात्पूर क्वेशन जो थे वो कंप्लीट हुए आई होप कि आप सभी लोगों को ये क्वेशन का भी अच्छे लगे होंगे तो प्लीज यह स्रीज अच्छी लगी है तो आप वीडियो को वाइंड अप करने से पहले एक बाल लाइक क सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास बहुत बड़ा एक प्रियावर से संब्सक्राइब के टिक्सिनरी हो जाएगी यानि प्रश्णों का संग्रा हो जाएगा जो आपके इग्वामें बहुत ही फायदे मन्द होगा तो वीडियो में वाइंड अप करने से पहले आप सब सब्सक्राइब करेंगा वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब का बहुत बहुत धंद बाद थैंक्स फर वाचिंग दोस्तों थैंक्यू